कि हमारे संसार में करोड़ों मंदिर हैं, मस्जिद हैं, गिरजाघर हैं, प्रकार अनेक हैं। जैसे किसी देश की नदियां सब समुद्र की ओर बहती हैं, ऐसे ही सभी धर्मावलंबी लगभग ग्यारह धर्म हमारे संसार में इस समय हैं। और ऐसा दिखाई पड़ता है कि बहुत अधिक धर्म का प्रचार है, लेकिन दिन प्रतिदिन करप्शन बढ़ रहा है, अपराध बढ़ रहे हैं, अनाचार, दुराचार, भ्रष्टाचार, पापाचार की भरमार है। ऐसा क्यों? इसका सीधा सा उत्तर है कि हम लोगों ने धर्म का अर्थ ही नहीं समझा। सुप्रीम पावर भगवान से मिलने का क्या उपाय है, इसे ठीक से समझा ही नहीं। सबसे प्रमुख हमारी गलती ये है कि हम अनासंग भक्ति करते हैं। अनासंग भक्ति उसे कहते हैं जिसमें फ़िज़िकल ड्रिल हो, शारीरिक इंद्रियों से भक्ति हो, मन से न हो। वेद कहता है, मन एव मनुष्याणाम कारणम बंध मोक्षयो।
ब्रह्म बिंदु उपनिषद का दूसरा मंत्र। यह मंत्र त्रिपुरा तापनी उपनिषद में भी है, पाँचवें अध्याय का तीसरा मंत्र। यह मंत्र साध्यायिनी उपनिषद में भी है, पहले अध्याय का पहला मंत्र। यह मंत्र मैत्रायणी उपनिषद में भी है, छठवें अध्याय का चौतीसवां मंत्र। यह मंत्र तेजो बिंदु उपनिषद में भी है, पाँचवें अध्याय का अट्ठानबेवा मंत्र। यह मंत्र मैत्रेयी उपनिषद में भी है, पहले अध्याय का पांचवा मंत्र। यह मंत्र इसी रूप में थोड़ा अंतर करके चित्त में वही संसारा। महोपनिषद में भी ये मंत्र है, चार छाछठ। नारद पुराण में भी ये है, मनयो मनुष्याणाम कारणम बंध मोक्षयो। इसी आशय से भागवत भी कहती है, चित्त में वही संसार, चेत खल्वस्य बंधाय मुक्तये चात्मनो मतम। तीन पच्चीस पंद्रह। मन परम कारण मनंती। ग्यारह तेईस तैतालीस भागवत। पंचदशी में भी ये है मनेयो मनुष्याणाम कारणम बंध मोक्षयो। अर्थात तमाम वेद मंत्र शास्त्र के उपदेश के द्वारा सबसे पहले हमको ये डिसीज़न लेना चाहिए कि भगवान की ओर जाने वाला है कौन? हमारे संसार में क्या हो रहा है? रसना से भगवान नाम लेते हैं हम लोग, ठीक है? किताबें पढ़ते हैं, रामायण का पाठ, गीता का पाठ, वेद का पाठ, बाइबल का पाठ, कुरान का पाठ, अनेक अनेक धर्मावलंबी अपने अपने ग्रंथ का पाठ करते हैं, पाठ। पूजा करते हैं, पूजा उंगली से, पुजारी जी। मार्चिंग करते हैं चारों धाम की, पैसे वाले हवाई जहाज़ से। चारों धाम हुआ है? हाँ, अब तो बैकुंठ रिजर्व हो गया।
जितनी भी उपासना 99.9% है, सकाम संसार की कामना ले लेकर के हम जाते हैं। दूर दूर वैष्णो देवी जा रहे हैं, तिरुपति मंदिर जा रहे हैं, करोड़ों की उसमें भेंट चढ़ रही है मंदिर में। अरे तुमको इतना भी नहीं मालूम है कि जिस पत्थर में तुम भगवान की भावना कर रहे हो वो साक्षात भगवान तुम्हारे हृदय में बैठा है निरंतर। द्वासुपर्णा सौजा सखाया समानम वृक्षम परिकस्व जाते तयोरन्य पिप्पलम स्वाद्वत्यनन्यो अभिचाकशीति। श्वेताश्वतरोपनिषद चार छह। भगवान हमारा सब कुछ है, इसलिए वो हमारा साथ एक सेकंड को कभी नहीं छोड़ता। हम करोड़ों बार कुत्ते, बिल्ली, गधे, मच्छर बने, लेकिन सदा वो साथ रहा। हमारे पीछे वो गधा बना, गधे के अंदर भी बैठा, सर्वव्यापक भी हुआ। अरे सर्वव्यापक को छोड़ दो, तुम्हारे हृदय में भगवान ने बार बार अर्जुन से कहा, ईश्वर सर्वभूतानाम हृदय अर्जुन तिष्ठति। अठारह इकसठ गीता। सर्वस्य चाहम हृदय सन्निविष्टः मत्त स्मृतिर्ज्ञानमपोहनंच। गीता पंद्रह पंद्रह। सबके हृदय में है। और जब आप शरीर छोड़ते हैं और जाते हैं, कहीं जाओ तो गृहीत्वैतानि संयाति, वो भगवान आपके साथ जाता है। प्राज्ञे नात्मना न्वारूढ़ा, बृहदारण्यकोपनिषद चार तीन पैंतीस। वेद कहता है अंतस्थम माम परित्यज्य बहिष्ठम जस्तु सेवते। अरे मनुष्यो, तुम तो ज्ञान युक्त हो, मेरी बात मान लो। भगवान कह रहे हैं, जो मैं अंदर बैठा हूँ सबके, उसको तुम नहीं रियलाइज करते और बाहर ढूंढ रहे हो, मंदिरों में, मस्जिदों में। अरे मंदिर में तुम मूर्ति में भगवान की भावना ही तो करते हो। ठीक है, मंदिर में भी वो व्याप्त है, लेकिन तुम्हारे अंदर तो साक्षात व्याप्त है। तुम्हारे प्रत्येक आइडियाज नोट करता है, चोरी चोरी। समाने वृक्षे पुरुषो निमग्नो नीशया शोचित मुह्यमानः। श्वेताश्वतरोपनिषद चार सात। तो हमने फिलॉसफी नहीं समझी वेदों की, शास्त्रों की। सब ऊपर ऊपर का व्यवहार हमको हमारे आज कल के आचार्यों ने सिखाया। इतना जप कर लो, इतना पाठ कर लो, सब फ़िज़िकल। अरे भाई, ये संसार में देखो, ज़ीरो में अगर तुम गुणा करो एक लाख से एक करोड़ से, तो ज़ीरो तो ही आएगा वो। किसी के पैर को श्रृंखला से बाँध दो और कहो क्विक मार्च, अरे वो कैसे मार्चिंग करेगा? उसका मन तो संसार में अटैच्ड है दृढ़ता के साथ, उसका ये डिसीज़न है संसार में सुख है, संसार में सुख है, भागो इस ओर। लखपति हो गए, हाँ, सुख तो नहीं मिला, करोड़पति में होगा, हो गए हो गए, अरबपति हो गए, हो गए, हाँ, बिल गेट्स हो गए हो गए, अंबानी हो गए हो गए, क्या हाल है? गोली खा के सोते हैं तो नींद आती है। ये फटीचर हाल है। जब से हम पैदा हुए मैंने कितनी कामनाएँ बनाई थी, दर्जा एक पास हो जाए, हो गए हो गए, मिठाई खाओ, हाँ होते होते हमें हो गए, collector, commissioner, governor, president, prime minister सब हो गए।
लेकिन हालत क्या है तुम्हारी भीतर से और खराब होती जा रही है। अशांति, टेंशन, भय हर समय। ये अरबपति जा रहा है बाजार में, फिर कैसे जाएगा? आगे भी एक रिवॉल्वर लिए रहे, पीछे भी रहे, इधर भी उधर भी। अरे क्या हुआ तुमको? दो रोटी तो तुम खाते हो, तूने क्या मुसीबत मोल ले लिया? देखो एक भिखारी फुटपाथ पर सोता है, अगर पेट भर गया है तो खर्राटे में सोता है। ये बीमारी कोई इसी लोक में नहीं है, स्वर्ग में भी है। सुरपतिर ब्राह्मम पदम याचते। स्वर्ग का जो राजा है, आप लोगों ने नाम सुना होगा इंद्र, वो ब्रह्मा का पद चाहता है। ये लोभ वहां तक चला जा रहा है, कहीं इसका विराम नहीं, स्टॉपेज नहीं है। तो ये मन जो हमारा है, ये मशीन है, सबसे मेन मशीन, जहां से आइडियाज पैदा होते हैं, अच्छे बुरे। इस मन को शुद्ध करना है, तन नहीं मन। गंगा जी नहाने जा रहे हैं, क्या होगा? पाप धुल जाएंगे। रोज नहाते हैं इलाहाबाद वाले, पाप धुले। अजी और आसक्ति बढ़ गई संसार में। पहले पढ़ाई लिखाई में और खाने पीने में ही अटैचमेंट था, अब एक बीबी आ गई, अब उसके चार बच्चे हो गए, अब बच्चों के बच्चे हो गए, अब एक का एक्सीडेंट हुआ रो, दूसरा मर गया रो, सब भयंकर दुख से युक्त हैं और एक्टिंग में मुस्कुराते रहते हैं। How are you? All right, all right. अरे एक भी राइट नहीं है, सब रॉन्ग है। अंदर झांक के देखो, हमारी बीबी खराब है, हमारा बाप खराब है, हमारा बेटा खराब है, और तुम अच्छे हो।
और सब खराब है। तुम्हारा मन खराब है। इसी संसार में तुलसी, सूर, मीरा, कबीर, नानक, तुकाराम, शंकराचार्य, वल्लभाचार्य बड़े बड़े महापुरुष हुए, उनको तो संसार में कुछ नहीं खराब लग रहा है। वो सर्वत्र आनंद का अनुभव कर रहे हैं, क्योंकि मन उनका भगवान से युक्त हो गया। उपासना या भक्ति का मतलब मन भगवान से मिल जाए। मन। देखिए, आप लोग जब पैदा हुए थे तो उस समय आपको कितना बड़ा ज्ञान था, अगर वही फिर से हो जाए तो भगवत प्राप्ति करतलगत। क्या? पैदा होते हुए आपने क्या किया सबसे पहले? रोए। क्यों रोए? हमको आनंद चाहिए। पैदा होने में जो कष्ट हुआ, ये क्यों मिल रहा है? भूख लगी, रोया। ठंड लगी, रोया। पेट में दर्द हुआ, रोया। बस एक इलाज। हम अगर फिर से उसी बालक वाली अवस्था पर पहुँच जाएँ, छल कपट 420 जितनी कमाया है ज़िंदगी भर में, इसको फेंक दें। मोह कपट छल छिद्र न भावा। हम क्या करते हैं मंदिरों में जाके? तुमेव माता च पिता त्वमेव। त्वमेव माता माने तू ही मेरी माँ है। द्रविणम त्वमेव, तू ही मेरी प्रॉपर्टी है, बैंक बैलेंस है। त्वमेव सर्वम मम देव देव। लेकिन ये थ्योरिटिकल है। मन का अटैचमेंट संसारी माँ, संसारी बाप, संसारी बेटा बेटी में, और भगवान को धोखा दे रहे हो, और ये भी कहते हो वो सर्वांतर्यामी है, और कृपा चाहते हो भगवान की। संसार को धोखा दे सकते हो, देते हैं लोग, लेकिन उसको भी धोखा देने चल पड़े। इतनी हिम्मत हो गई।
तो मन हमारा प्रमुख है, इसको शुद्ध करना है। और शुद्ध करने के लिए जो भक्ति करना है, वो मन में भगवान को लाना है। जैसे गंदा कपड़ा शुद्ध जल से, साबुन से साफ़ होता है, गंदे पानी से नहीं होता। गंदे कपड़े को और गंदगी में डुबा रहे हो। मन तो अनादिकाल का गंदा है ही, और गंदे लोगों में अटैचमेंट करके उसको अंदर ला रहे हो। तुम्हारे मन में कौन है? चार छह दस है बस, जो तुमको धोखे में डाल रहे हैं। अरे एक माँ होगी, एक बाप होगी, वो भी सबके नहीं है। एक बीबी होगी, एक पति होगा, वो भी सबके नहीं है। और किसी के दो चार बच्चे होंगे, किसी के वो भी नहीं है। इसी में मन का अटैचमेंट है, बाकी जगह आप एक्टिंग कर लेते हैं। आइए आइए आइए। अरे इन लोगों में भी व्यवहार कर लो, मन खाली हो जाए, भगवान में लगा दो। यही तो गीता है। तस्मात् सर्वेषु कालेषु माम अनुस्मर युद्ध च। अर्जुन, मन मुझमें लगा दे। पाप, पुण्य, अच्छा, बुरा सब मन से संबंध रखता है। हमारे संसार के कानून में भी ये है कि अगर किसी की मंशा है अपराध करने की, तभी उसको जज साहब दंड देंगे। एक्सीडेंट हो गया, अरे हमारी गाड़ी ठीक है, हमारा ड्राइवर ठीक है, हमारी साइड ठीक है, कि एक आदमी आके पड़, खड़ा पड़ गया हमारी गाड़ी के आगे, वो मेंटल था, तो हमको फांसी नहीं हो सकती। तो मन प्रमुख है, इसको रट लो। भगवान का कोई मामला सामने आवे, सबसे पहले मन को पकड़ो और उनका रूपध्यान करो, उनको सामने खड़ा करो। अंदर तो बैठे ही है, उनको साकार रूप में खड़ा करो, रामकृष्ण के रूप में।
और कुछ करो मत, खाली उनका दर्शन मांगो, संसार नहीं मांगो, उनका प्रेम मांगो। और मांगो कैसे? जैसे तुरंत का पैदा हुआ बच्चा माँगता है, रो कर निश्चल निष्कपट भोले बालक की तरह। पांडित्यम निर्वेद्य बाल्येन तिष्ठासेत, बृहदारण्यकोपनिषद तीन पांच एक। तो जब से हम संसार में आए तब से सब गड़बड़ गड़बड़ भर लिया अपने अंदर। और जानते हैं ये तुम्हारी मम्मी है, हाँ, ये तुम्हारा बेटा है, हाँ, ये तुम्हारा भाई है, हाँ। अच्छा एक बात बताओ, आज तक कोई ऐसा पैदा हुआ है जो इन सबको साथ लेके गया हो? बड़े बड़े ऋषि मुनि योगी ज्ञानी हुए हैं, किसी का इतिहास बताओ कि वो जितने हैं उसके माँ बाप बेटा बेटी थे वो सदा रहेंगे वैसे ही। अरे हर जन्म में बाप बदला, माँ बदली, बेटा बेटी बीबी पति सब बदलते जा रहे हैं। कितने जन्म में तो हमने कुत्ते बिल्ली गधे को बाप बनाया, कहाँ है वो? फिर वही गलती कर रहे हो। ये हमारी माँ है, ये हमारा बाप है, ये हमारा, तुम्हारा है। अरे तुम कौन हो? शरीर हो, हाँ? हाँ, इसीलिए तुम्हारा कह रहे हो। और जब तुम इस शरीर से चले जाते हो तो लोग क्या कहते हैं? आज वो चार बजे चला गया, और ये कौन लेटा है? तो बॉडी है, शरीर है, शव है, मिट्टी है। आज ज्ञान हो रहा है तो अपने लिए क्यों ज्ञान नहीं लाते कि हम आत्मा हैं, शरीर नहीं है। <coughs> आत्मा दिव्य होती है, वो परमात्मा का अंश है। हर एक अंश अपने अंशी को पाके पूर्ण होता है। सारी नदियों का अंशी समुद्र है। ये पृथ्वी का एक ढेला ले लो और उससे कहो कि तुम पृथ्वी के हो। वो कहता है हमको छोड़ दो, हम पहुँच जाएँगे, करना कुछ नहीं होगा तुमको। ऐसे मत करो, खाली छोड़ दो, पृथ्वी खींच लेगी।
तुमने जो संसार से अटैचमेंट कर रखा है, इससे पृथक हो जाओ, डिटैचमेंट कर लो, व्यवहार करो। संसार नहीं चलेगा बिना व्यवहार के। प्यार नहीं, प्यार भगवान से, व्यवहार संसार से। हम उल्टा करते हैं, प्यार संसार से, एक्टिंग भगवान से। तो फिर हम क्या आशा करें कि हमसे अच्छे आइडियाज पैदा होंगे? हर आदमी अपने को अच्छा कहलवाने का प्रयत्न कर रहा है। हमको लोग अच्छा कहें, अच्छा बनने का नहीं। क्या बोले, क्या एक्टिंग करें कि इसके ऊपर प्रभाव पड़ जाए और ये हमारा स्वार्थ सिद्ध करे। अपनी माँ से, बाप से, भाई से, बीबी से सब यही करते हैं एक्टिंग, एक दूसरे को धोखा देते हैं। जैसे बहुत से अंधे हो एक जगह और कोई अंधा कहे, अरे भाई हमको पशुपतिनाथ मंदिर कोई पहुंचा दे, तो दूसरा सोचे कि ये भी अंधा है, हम भी अंधे हैं, लेकिन ये जानता नहीं कि हम भी अंधे हैं। उन्होंने कहा आजा, हाथ पकड़ ले, दोनों का एक्सीडेंट हो गया। ऐसे ही हम लोगों का हाल है। मम्मी कहती हैं हमको बेटा सुख दे दो, इसलिए हमने तुमको पैदा किया है। बेटा कहता है मैं फकीर फक्कड़ जीरो बटे सौ मैं क्या दे दूं मां तुझे, तू मुझे दे दे। सब भिखारी हैं, आनंद रहित हैं। अब आनंद सब एक दूसरे से मांग रहे हैं, कौन दे कैसे दे, उसके पास है ही नहीं। आनंद तो भगवान और भगवान से जो मिल चुके हैं वे महापुरुष उनके पास है बस। और हम तो इतनी बड़ी मूर्खता कर रहे हैं कि भगवान के दरबार में जाके संसार मांगते हैं। क्या कोई आदमी जो मेंटल न हो वो मिठाई की दुकान पर खड़ा होकर के चप्पल मांगेगा? तो मिठाई की दुकान वाला कहेगा ओ, अच्छा भैया आगे चले जाओ, वहां चप्पल की दुकान है।
भगवान से संसार मांग रहे हो, वो तो आनंद सिंधु है, आनंद का दाता है, दुख का नहीं। संसार तो जितना मिलेगा, नहीं को अस जन्मा जगमाही, प्रभुता पाही जाही मद नाही। अहंकार सबसे बड़ा शत्रु। तो मन को शुद्ध करने से मन के आइडियाज अच्छे होंगे, तब अपना कल्याण, फैमिली का कल्याण, समाज का कल्याण, विश्व का कल्याण हो सकता है। अन्यथा चाहे दिन रात राम राम श्याम श्याम किए जाओ, चारों धाम घूमे जाओ, सब जीरो बटे सौ।